आगे बढ़ेंगे। देश के कई राज्यों में इन दिनों बारिश आफत की तरह बरस रही है। पहाड़ों पर भारी बारिश होने की वजह से नदियां उफान पर है। यूपी में अगले पांच दिनों तक लगातार बारिश का अलर्ट है। मौसम विभाग की माने तो गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती और बहराइच में बादल गरजने के साथ बिजली भी गिर सकती है। कुदरत गुस्से में है, आसमान से आफत बरस रही है। गोरखपुर में रुक रुक कर हो रही बारिश तबाही बनकर लोगों पर बरस रही है, तो गोंडा में बारिश भी तांडव मचा रही है। खास रिपोर्ट आपको दिखाएंगे।
गोरखपुर में बीते दो दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश और नेपाल से छोड़े गए पानी के कारण नदियों का जलस्तर तेजी से बढ़ने लगा है। नदी अब खतरे के निशान से करीब एक मीटर नीचे ही बह रही है।
पिछले कुछ दिनों से हो रही लगातार बारिश की वजह से और नेपाल के पानी छोड़ने की वजह से गोरखपुर में बाढ़ की स्थिति लगभग उत्पन्न हो गई है। इस समय गोरखपुर में लगभग सभी नदियां खतरे के निशान के ऊपर या खतरे के निशान के आसपास हैं। सरयू खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं, जबकि राप्ती डेढ़ सेंटीमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रही हैं और लगभग वो खतरे के निशान पर हैं। इसके अलावा कुआनो, आमी, रोहिन ये नदियां भी लगातार बढ़ रही हैं, इनका भी जलस्तर बढ़ रहा है।
नदी के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए राजस्व कर्मियों को अलर्ट कर दिया गया है। राप्ती नदी डेढ़ सेंटीमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ने लगी है। नदी के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए राजस्व कर्मियों को अलर्ट कर दिया गया है। कई गांव बाढ़ के पानी से घिरते जा रहे हैं। वहीं प्रशासन नदियों के जलस्तर पर लगातार नजर बनाए हुए है। गोंडा में भी बाढ़ और बारिश के पानी ने अपना कहर बरपा रखा है। यहाँ घाघरा नदी का जलस्तर खतरे के निशान से सत्रह सेंटीमीटर ऊपर है। जिला प्रशासन बाढ़ से निपटने और बचाव कार्य के लिए प्रयास कर रहा है। नदी के किनारे बसे गांव में मुनादी कर लोगों को ऊंचे स्थान पर जाने की अपील की गई है।
बैराजों से छोड़े गए पानी के बाद अब घाघरा नदी का जलस्तर खतरे के निशान के ऊपर हो गया है। घाघरा नदी का जलस्तर बढ़ने से गोंडा की दो तहसीलों के कई गांव में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। घाघरा के कहर के कारण गोंडा के तरबगंज तहसील और करनैलगंज तहसील के कई गांवों में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। कई घरों में पानी घुसा है, कई घर गांव को जाने वाले रास्तों पर पानी हो गया है, जिसके कारण अब जिला प्रशासन ने राहत सामग्री उपलब्ध कराई है। बाढ़ के कारण कई जिन घरों में पानी घुसा था उन घरों के लोग अब ऊंचे स्थानों पर चले गए हैं।
घाघरा नदी का जलस्तर अब धीरे धीरे घट रहा है, लेकिन घटता हुआ जलस्तर भी बड़ा खतरा लेकर आता है, क्योंकि घाघरा नदी घटते समय कटान ज्यादा करती है, जिससे नदी के किनारे बसी आबादी और खेत नदी में समा जाते हैं। Team news state.
तो आपने देखा किस तरीके से बारिश अब लगातार कहर बरपा रही है। इसी पर जानकारी देने के लिए हमारे संवाददाता हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। गोंडा से अगर बात करें तो अंबिकेश्वर हमारे साथ लाइव जुड़े हैं, वहीं आजमगढ़ से हमारे साथ रवि जुड़ गए हैं। सबसे पहले रवि, आपका ही रुख करना चाहूंगी। आजमगढ़ में आपकी मौजूदगी है, क्या कुछ हालात है और किस तरीके से स्थिति है, क्योंकि लगातार देखिए जिस तरीके से बारिश का कहर अब लगातार बढ़ता जा रहा है, ऐसे में क्या कुछ प्रबंध किए गए हैं?
देखिए, आजमगढ़ की जहाँ बात करें तो आजमगढ़ में बीते दो दिनों में कुछ जगहों पर बहुत बड़ी बारिश हुई है, लेकिन फिर भी ऐसे में अगर आजमगढ़ जिले की बात करें तो आजमगढ़ में बारिश की जरूरत है। आप देख सकते हैं, नदी के पास हम खड़े हैं, तमसा नदी यहाँ से बहती है और नदी का जलस्तर अभी भी काफी नीचे है। आपको बता दें कि यहाँ बारिश जिस हिसाब से हर वर्ष होती थी, उस बार बारिश की स्थिति इतनी अच्छी नहीं है। साथ ही साथ जो किसानों की अगर बात करें तो किसानों को इंतजार है कि बारिश जल्द से जल्द अच्छी बारिश हो, ताकि धान और बाकी फसलों को जो नुकसान हो रहा है वह नुकसान जल्दी से उन्हें पूरा हो सके, क्योंकि बारिश न होने के कारण इनकी फसलें खराब होने की स्थिति पे हैं। और आजमगढ़ में नदी का जलस्तर ज्यादातर बारिश से नहीं बढ़ता है, बल्कि घा, घाघरा का पानी जब छोड़ा जाता है, जब घाघरा उफान पर जाती है, उसके बाद से आजमगढ़ जिले में बाढ़ जैसी स्थिति होती है। आजमगढ़ नदी का जो जलस्तर है वह काफी तेजी से बढ़ता है। हालांकि इस बार बारिश की अभी आज भी उम्मीद थी लोगों को कि बारिश होगी, अलर्ट पे था जिला, लेकिन अभी तक बारिश के कोई भी आसार नहीं दिख रहे हैं। आप देख सकती हैं आसमान भी पूरी तरह से अभी साफ है। तो कहीं ना कहीं से किसानों के हाथ में और यहाँ के लोगों में एक मायूसी सी छाई हुई है कि उन्हें बारिश की जिस हिसाब से जरूरत थी उस हिसाब से आजमगढ़ जिले में बारिश नहीं होती है।
ठीक है ठीक है रवि, आप लगातार हमारे साथ बने रहे।
जी।
कुछ और सहयोगी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, अर्जेश भी हमारे साथ अब देवरिया से जुड़ गए हैं, आपका भी रुख करूंगी, लेकिन उससे पहले गोंडा से हमारे साथ सहयोगी जुड़े हुए हैं। जिस तरीके से देखा आपने स्थिति अंबिकेश्वर और लगातार जल प्रलय की तस्वीरें सामने आ रही है, तमाम जिलों में अलर्ट भी जारी किया गया है, ऐसे में गोंडा का क्या कुछ हाल है, किस तरह की स्थिति है, रूबरू कराए हमारे दर्शकों को।
देखिए, गोंडा का जलस्तर लगातार खतरे के निशान के ऊपर चल रहा है और जो घाघरा नदी के किनारे बसे हुए गांव थे वहां मुनादी भी की गई थी। लोगों को ऊंचे स्थान पर जाने की जिला प्रशासन ने अपील भी की थी। अब एक बार फिर से बारिश के पांच दिन के अलर्ट के बाद जिला प्रशासन हरकत में आया है और जिला प्रशासन ने जो विस्थापित होकर के ऊंचे स्थान पर गए हुए लोग थे उनको बाढ़ किट उपलब्ध कराई है।
हम्म
उनको जो पल्ली है वो पल्ली दी गई है कि उसके नीचे वो बारिश के दौरान रह सकें और जो छप्पर है छप्पर के नीचे पल्ली डाल लें या छप्पर के ऊपर पल्ली डाल लें, जिससे वो छप्पर उनका चुए ना। और जो लोग अभी अंदर हैं उनको भी पल्ली दी गई है कि वो सुरक्षित रहें। और उसके अलावा एक अलर्ट जारी किया गया है सोशल मीडिया के माध्यम से, सोशल मीडिया ग्रुप के माध्यम से कि वो जो बिजली गिरेगी या बिजली से बचाव, खुले में ना रहें, बारिश के दौरान खुले में ना रहें, खेत में ना रहें। ये बारिश खेत जो किसानों के लिए एक वरदान के रूप में है, क्योंकि धान किसान जो जो बोए हैं उनके लिए ये बारिश किसी धन लाभ से कम नहीं है।
बिल्कुल अंबिकेश्वर, और जिस तरीके से आपने जानकारी दी कि लगातार जो जलस्तर बढ़ता जा रहा है उससे कहीं ना कहीं परेशानियों का सबब लोगों के लिए ये जलस्तर बन गया है। ऐसे में हमारे साथ संवाददाता देवरिया से भी लाइव जुड़े हुए हैं अर्जेश। अर्जेश, आपका सीधा रुख कर रही हूँ। देखिए, जिस तरीके से तमाम सहयोगी बता रहे थे कि जलस्तर में जिस तरीके से वृद्धि हो रही है और वो कहीं ना कहीं अब कहर बनकर लोगों के लिए बरप रही है। मैदानी इलाकों की बात करें तो वहां पर भी तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है और तमाम इलाकों में बाढ़ का खतरा लगातार बना हुआ है। ऐसे में क्या कुछ स्थिति देवरिया की है? शायद हमारा संपर्क अर्जेश से नहीं बन पा रहा। दोबारा से अर्जेश, आपको आवाज मिल पा रही है मेरी?
जी जी
अर्जेश, मेरा सवाल ये था कि जिस तरीके से मैदानी इलाकों की बात करें तो बाढ़ के हालात लगातार बने हुए हैं, जल प्रलय से जुड़ी हुई जानकारी हमारे तमाम सहयोगी दे रहे थे।
जी जी आवाज मिल रही है।
ऐसे में गोंडा का क्या कुछ हाल है वो अंबिकेश्वर ने बताया। आपसे देवरिया का हालचाल जानना चाहेंगे कि इस तरीके से अपडेट है वहां पर क्या कुछ किया जा रहा है।
अभी तो यहाँ जो सरजू नदी है, सरजू नदी का अभी जलस्तर बहुत नॉर्मल कहा जाए तो नॉर्मल है। बारिश का माहौल भी एकदम ज्यादा नहीं है बहुत, लेकिन तब भी ठीक ठाक है। और किसानों की जो खेत है जो सूखे पड़े थे, अब कुछ दो दिनों से हल्की फुल्की बारिश हो रही है, जिससे किसानों को कुछ राहत महसूस हो रहा है।
बिल्कुल अर्जेश, जिस तरीके से आप बता रहे हैं, मैं चाहूंगी कि ये भी बताइए कि किस तरीके के प्रबंध वहां पर किए गए हैं प्रशासन की तरफ से, क्योंकि लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में, क्योंकि जलस्तर लगातार बढ़ रहा है, बाढ़ का खतरा लगातार मंडरा रहा है।
जैसे कि हमारी जो सरजू नदी है, एक तरफ सरजू नदी का उफान जब जलस्तर बढ़ता है तो खतरे के निशान से ऊपर जब जाता है तो लोगों के अंदर भय पैदा हो जाता है। लेकिन वहीं जिलाधिकारी और तमाम प्रशासन के एन डी आर एफ की टीम वगैरह जगह जगह पहले से ही तैनात कर दिया गया है ताकि लोगों को सुरक्षित और सुरक्षा दिया जा सके।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए अर्जेश, अंबिकेश्वर आपका भी और रवि आपका भी बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए। और जिस तरीके से तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, मैदानी इलाकों से लेकर पहाड़ों में भी बारिश से आफत लगातार बरस रही है।